Jain friends, welcome to my OPC YouTube channel study material A to Z. NDA Pune का आज दोस्तों आपका जो कि एग्ज़ाम था और उसके बारे में हम कंप्लीट डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि आपको जो है तेईस चौबीस को बुलाया गया था कैंडिडेट को। तो यहाँ पे क्या प्रोसेस रही, कैसे जो है कैंडिडेट कितने पहुँचे थे और आपके सामने जितने भी अपडेट है जो मैंने मुझे कैंडिडेट ने दी है, साथ में आपके आ, कुछ चीज़ें जो ग्रुप में मिली है वो सारी चीज़ें हम जो है कि वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं, जो कि बार बार कैंडिडेट के कमेंट भी आ रहे हैं कि सर इसके बारे में कुछ जो है बता दीजिए। तो चलिए हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं। कोई भी कैंडिडेट नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, आपको सारी अपडेट इस चैनल पे मिलती रहेगी। तो NDA Pune के रिगार्डिंग दोस्त हम जो है बात करें तो सबसे पहला जो काम आपका जो कि आज आपको डर था कि तेईस और चौबीस को जो है आपका यहाँ पे क्या होगा, तो तेईस और जो आपके जो तेईस के यानी जो आज के जो कैंडिडेट पहुँचे थे उसका यहाँ पे आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यहाँ पे हुआ, मैंने आपको पहले ही बता दिया था इसके बारे में कि मोस्टली चांस है कि आपका जो अभी हाल फिलहाल में एओसी मटेरियल जो कि आपका मटेरियल असिस्टेंट का एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था, उसमें भी दोस्त आपका यहाँ पे जो कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था, उसके अकॉर्डिंग मैंने आपको कहा था कि जो आपका यहाँ पे जो है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ही कंडक्ट करवाया जाएगा। लेकिन आपको जो है ज़्यादा समय नहीं दिया गया है कि आप ज़्यादा समय लेंगे। ये आपको जो है नई अपडेट भी दी है कि जो 26 तारीख जो आएगी उसको आपका जो 23 वाला कैंडिडेट है, यानी 23 और आपका 24 और 24 और यानी आपका जो आपको समय मैंने बताया था कि तीन या चार दिन का जो समय है वो आपका लग सकता है, वही समय आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंडक्ट यहाँ पे करवाया जा रहा है, उसके सबसे पहली स्टेज है ये, उसके बाद आपका एग्ज़ाम कंडक्ट होगा। सो गाइज ये यहाँ पे कैंडिडेट हैं, देखिएगा NDA Pune जो कि तेईस फरवरी का, जिनका यहाँ पे फायरमैन का एग्ज़ाम था। आज एग्ज़ाम नहीं हुआ, सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ। 26 को सुबह 10 बजे आपका एग्ज़ाम कंडक्ट होगा। उसके साथ ही यहाँ पे क्या कहा गया है कि आपको जो भी दसवीं बारहवीं का एक्सपीरियंस, ड्राइविंग लाइसेंस, ये आपके डॉक्यूमेंट है जो यहाँ पे बोले गए हैं, जो आपको ओरिजिनल जो भी डॉक्यूमेंट दिए गए हैं ये सभी आपको देखिए ओरिजिनल और दो दो फोटोकॉपी चाहिएगी। उसके बाद यहाँ पे आपको आधार कार्ड, कोविड सर्टिफिकेट जो आपको डॉक्यूमेंट के लिए बोला गया था, आपको जो है रिकमेंडेशन जो आपका किया गया था, आ, आपको जो आ, जो आपका एडमिट कार्ड था उसमें जो दिए गए थे वो सब के सब, और एडमिट कार्ड की दो कॉपी और अप्लीकेशन फॉर्म की भी दो कॉपी यहाँ पे मांगी गई है।
एप्लीकेशन फॉर्म की भी कॉपी मांगी गई है क्या? अच्छा, उसके साथ ही ये जो प्रोसेस थी वो आपकी पंद्रह या बीस मिनट का था, लेकिन लाइन में बहुत देर तक कैंडिडेट को खड़ा रखा गया, यानी आपकी लाइन जो है काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट जो है खड़े रहे थे। और टोटल जो अगर हम बच्चे की बात करें तो लगभग यहाँ पे पंद्रह सौ के आसपास कैंडिडेट पहुँचे हुए थे। तो आप समझ सकते हैं कि आंकड़ा तो थोड़ा ठीक है, आपके पंद्रह सौ कैंडिडेट गए थे और आप देख सकते हैं कि पंद्रह सौ हज़ार इसके अकॉर्डिंग ही कैंडिडेट यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं ग्रुप सी के अंदर। फॉर्म तो बहुत सारे बच्चे भरते हैं, लेकिन इसमें तो एडमिट कार्ड ही नहीं आया। तो ये सारी प्रोसेस हैं जो आपकी यहाँ पे। और देखिए मैंने जितनी भी बात की आपकी, वो सभी कैंडिडेट का एक ही सवाल है कि आपका आज जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ही कंडक्ट करवाया गया था और आपके यहाँ पे जो भी आगे की प्रोसेस है उसके बाद आपका रिटन एग्ज़ाम कंडक्ट होगा। रिटन एग्ज़ाम के बाद आपका जो है फिजिकल के रिगार्डिंग कुछ जानकारी अभी नहीं है, लेकिन रिटन के बाद मेरे अकॉर्डिंग आपको घर भेज दिया जाएगा और हो सकता है कि आपका फिजिकल भी करवाया जाए। बट अभी जो प्रोसेस है आपको लगातार अपडेट मैं कर रहा हूँ और आपको अपडेट यहाँ पे लगातार मिलती रहेगी इस चैनल पे। अब जितने भी कैंडिडेट हैं जो आपको सही समय पे पहुँच जाना है, एड्रेस वगैरह जो भी है वो यहाँ पे दे दिया गया है। तो बहुत सारी जानकारी यहाँ पे NDA Pune ग्रुप के अंदर भी आपको दी गई थी। लोकेशन वगैरह आप यहाँ से देख सकते हैं NDA Pune का, और ये देख सकते हैं आपको पूरा यहाँ पे जो भी कैंडिडेट जुड़े हुए थे उनको बेनिफिट ज़रूर हुआ होगा। बट सारी चीज़ें एक साथ मैंने इस वीडियो में बिल्कुल आपका शॉर्ट में आपको सारी चीज़ें बता दी हैं। बस तो ये आपके सामने है। तो दोस्त उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।